नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल फैक्ट मस्टर पर दोस्तों यह चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीजिए दोस्तों आज में बात करने वाला हूँ गडित पेड़ागोजी की सीटेट 2019 के लिए गडित की पेड़ागोजी बहुत ही इंपोर्टेंट है गडित चुकि टफ सब्जेक्ट है इसमें कई प्रसना आप लोग हल नहीं कर पते हैं लेकिन अगर पेड़ागोजी जानते हैं तो पेड़ागोजी से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिल जाती है और आपके गडित में स्कोर भी आपका अच्छा हो जाता है तो दोस्तों ये प्रसना है बहुत इंपोर्टेंट और कई बार रिपीट भी हो है उनको जान लेना बहुत जरूरी है तो दोस्तों देखते रहे वीडियो को अंतक चलिए शुरू करते हैं रेखा गडित की पूर बिध है वो है निगमन बिध यानि कि निगमन बिध में जो है नियम पहले बताया जाते हैं और बाद में उदारण का प्रयोक किया जाता है दोस्तों अगला है दस गीति का नामक ग्रंत की रचना किसने की थी तो दोस्तों दस गीति का नामक ग्रंत की रचना जो की थ वो की थी और भटने ऐसे ही प्रस्ण जो है Maths Pedagogy में एक दू प्रस्ण आ जाते हैं तो इस प्रस्ण को भी ध्यान में रखिएगा सिच्छर के सामान उद्देश कैसे होते हैं तो दोस्तों किसी भी सिच्छर के लिए जो उसके उद्देश होते हैं वो दूरगामी होते हैं याद रखिएगा ये प्रस्ण कई बार रिपीट हुआ है तो आपको याद रखना है कि सिच्छर के जो सामान उद्देश हैं वो दूरगामी होते हैं दोस्तों अगला प्रस्ण बहुत ही इंपोर्टेंट हो जाता है जामित ही हल करने के लिए किस विदिका प्रयोग किया जाता है तो दोस्तों जो जामित है हल करने के लिए जामित में जो है बार बार समस्या आ जाती है उस समस्या को हल करने के लिए प्रयोग किया जाता है विसलेसड विदिका लेकिन पहले ही हमने आपको बताए कि रेखा गडित की जो मातपूर विदी है वो निगमन विदी है लेकिन जियामिती में जो समस्यां आ जाती है उनको हल करने के लिए विसलेसर विदी का प्रयोग किया जाता है दोस्तों अगला प्रस्ण है प्राथमिक इस्तर पर गडित सिछड का महत तो क्या होता है बहुत ही most important है कई सारे आफसन आपको दिये रहेंगे चार आफसन दिये रहेंगे लगबग मिलते जूलते लेकिन आपको ध्यान में रखना है कि प्रात्मिक इस तर पे जो गडित का सिछड दिया जाता है वो उसका जो महत्त होता है वो होता है बेवहारिक यानि बेवहारिक रूप से बेवहार में जो है बच्चों को सिखाया जाता है कि किस तरीके से कौन कौन सी चीजे होती है आप उनको डिरेक्ट नहीं सिखा सकते हो कि नियम बता दिया उसको हल करवा दिया पूरा निगमन विदिके थूरू पूरी तरीके से वो नहीं समझ पाते हैं तो प्रात्मे किस तर पे जो है गड़ी सिच्छड का जो महत्तुफ होता है वो बेवारिक होता है फिर दोस्तों अ रखना है ग्रत की परिद ग्याद करने के लिए जो सिच्छड विधी है वो है क्रिया विधी याद रखिएगा ग्रत की परिद ग्याद करने के लिए क्रिया विधी का प्रियोक किया जाता है दोस्तों अंगला है रेखागडित का संबंध किस से है दो दोस्तों रेखागड प्रसार विस्तार से है फिर दोस्तों आपकी स्क्रीन पर अगला प्रसन है पाठिकरम निर्मार के सिल्धान्त है तो मतलब पाठिकरम जो है किस तरीके से पाठिकरम निर्धारित किया जाता है किस तरीके से बनाया जाता है किस तरीके से पाठिक्रम का निर्मार किया जाता है तो दोस्तों इसमें कई सारे important point है इनमें से कोई भी आपको option में दिख जाएगा या सभी दिख जाएंगे तो आपको उप्रियुक्त सभी वाला टिक करना है या इनमें से कोई भी दिख जाए तो आपको सटीक उसका आंसर होगा यानि कि पाठिक्रम के निर्मार के लिए समनबे होना जरूरी है और संगठित पाठिक्रम किस प्रकार हो ये भी आवश्यक है और उप्योगिता यानि कि जिन छात्रों के लिए इस पाठिक्रम का निर्मार किया जा रहा है उनके लिए कितना उपयोगी है और उसका जीमन से कितना संबंद है ये भी बहुत important है क्रियासिलता और साथी साथ परिवर्तन ये सारी चीजे जो हैं पाठिकरम निर्मार के लिए बहुत important है और यही पाठिकरम निर्मार के सिध्धान्त है अगला दोस्तों है गडित सभी विग्यानों का सिंह द्वार है और कुंजी है ये कथन किसका है ये भी इस तरीके के भी एक दो क्षिण जरूर आते हैं एक क्षिण तो आपको मिलेगा ही परिवासा का तो आप परिवासा को ध्यान में रखिएगा गडित सभी विज्ञानों का सिंग उधारवकुंजी ये किसने कहा था ये कहा था बेकन ने याद रखेगा बेकन फिर दोस्तों अगला प्रस्न है आगमन विदिका प्रमुक दोस कौन सा है तो दोस्तों आगमन विदिका जो प्रमुक दोस है वो ये है सबसे पहले आगमन वि दिया जाते हैं, बाद में इनका नियम बताया जाता है तो इसका जो प्रमुख दोस होता है कई सारे उधरल बच्चों को दिया जाते हैं जिसे हो एक्जामपल में ही confused हो जाते हैं तो बच्चे क्या करता het? बच्चburg दिमुगत से जो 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 है यदि अच्छा लगा तो लाइक जरू करिएगा और किसी भी सेजेशन के लिए कमेंट बाक्स में मुझे कमेंट करना बिलकुल मत भोलिएगा